नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग मैं पंकस्त और बिटकॉइं एक्सक्राइब आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तों आज हम बात करेंगे कि क्यों मार्किट जो है दुबारे से 9000 डॉलर के नीचे आगई और देश और दुनिया में जो भी खबरे चल रहे हैं वो मैं जो सबसे बहुत करते हैं बिटकॉइन के प्राइस की बिटकॉइन दुबारे से 9000 डॉलर के नीचे आ गया और इसको जो सपोर्ट मिल रही है आप देख सकते हैं 8600 के आसपस इसको बेस जो है में सपोर्ट है और जो रेस्टेंस है वो 9400 डॉलर पे है यह 9700 डॉलर तक लेकिन उसके बाद दुबारे से नीचे आगया, उसका कारण मैं आपको बता देता हूँ, जो Medgox है उसका जिन भार-भार निकलता है और वो Bitcoin के price को दुबारे से नीचे खीच लेता है, और अभी जो news आ रही है कि उन्होंने एक wallet के अंदर 16,000 Bitcoin ट्रांसफर की हैं, और इस वज़े से दुबारे से जो है पैनिक आ गया है कि almost 144,000,000 बिटकोइन वर्थ के बेच सकते हैं, लेकिन लोग भूल जाते हैं कि बिना जज़ की permission के, बिना ज़ज के notice के वो अपने बिटकोइन नहीं बेच सकते हैं, और कोई भी plan नहीं है, जैसा कि Madcox ने बोला था, कि अभी उनका इस summer के अंदर कोई plan नहीं है इसको बेचने का, और दोस्तों इसी से पता दलता है कि लोगों का कितना दिल कच्चा है, और हर चीज में एक दम से घबरा जाते हैं, और panic में आके अपने bitcoin बेचने शुरू कर देते हैं, और दोस्तों यहीं पर जो है लोग जो इस चीज का इंतजार कर रहे होते हैं, वो आपका फायदा उठाते हैं, दोस्तों इसी से जूड़ी एक news और आपको बता दें, आज का जो hero है coin का, वो है SIA coin, SIA coin SC, आप देख सकते हैं, आदे घंटे से एक घंटे के अंदर उसने double का के अंदर, दोस्तों अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, तो उसकी एक छोटी सी क्लिप में आपको यह अभी दिखा देता हूं, इबाल जी, SIA coin के बाहरे में बता रहे हैं, सिया coin की बात करें, इसकी technology बहुत अच्छी है, और हमें जो लगता है, प्रमोर भाई, SIA coin और 400-500 Satoshi तक जा सकता है, अगले 3 महिने के अंदर, यानि कि double का potential आज भी लगता है कि देखे जा सकता है, दोस्तों अगर आपने ये वीडियो पूरी नहीं देखी है, तो नीचे description में से आप लिंक लेके इस पूरी वीडियो को देख सकते हैं, दोस्तों आप बात करते हैं, जो news है, वो इंडिया के हिसाब से भी बहुत importance रखती है, चिलियन जो banks हैं, उनको court ने दुबारे से जो cryptocurrency exchange की जो उन्होंने bank account बंद कर दिये थे, दुबारे से खोलने के लिए order कर दिये हैं, और court ने ये माना है कि वो unjustified था, और चिली की court में ऐसे ही 10 bank के खिलाफ में ये च चल रही है, और exchanges ने case डाले हुए है, कि unjustified है, उनका account close किये गए है, दोस्तों, चिली की तरज पर ही जो है, चिली भी एक country है, बहुत conservative country है, cryptocurrency को लेके, इंडिया की तरह, तो हम उमीद करते हैं कि इंडिया में भी जो है, कुछ positive निकल के आएगा, court से, जैसा कि आपको पता ह है, कि एक petition recently दाखिल हुई है, दोस्तों, अब चलते हैं, एक और बड़ी ख़बर पे, और आप समझ में आता है, कि क्यों bank जो है, खौफ खाते है, cryptocurrency exchange से, आपको बता दें कि जो बाइन्स है, जो की 8 महीने पुराना exchange है, उसने 148 साल, यानी के almost 500 साल पुराने bank को पचाड द है, दोस्तों, कुछ bank जो है, cryptocurrency के against में, और कुछ bank जो है, समझ गये है, कि cryptocurrency को खतम नहीं किया जा सकता है, और इसको जल्दी से जल्दी अपनाने में ही फायता है, तो आपको बता दें, Germany के अंदर जो है, पहला bank है, VPEAG, जो की security trading bank है, उसने जो है, cryptocurrency offer करना शुरू कर दिया ह है, अपने clients को, दोस्तों, यह जो शुरुवात है, आगे-ागे देखिए होता है क्या, और हम उमीद करते हैं, और बहुत सारे banks जो है, आपको future के अंदर, Bitcoin को बेचते दिखेगे, दोस्तों, एक और बड़ी ख़बर निकल के आ रही है, Wing Clothes, जो brother है, उनका जो cryptocurrency exchange है, Germany, उन् Nasdaq के साथ में, जो market को monitor करने के लिए, और इसी के साथ में Nasdaq से एक और news आई, कि जो उनकी CEO है, उन्होंने कहा है, कि हम future में cryptocurrency trading offer कर सकते हैं, जैसे ही Bitcoin और cryptocurrency की market mature होगी, दोस्तों, यह बहुत बड़ी statement और बहुत बड़ी बात है, और Nasdaq में अगर जिस दिन ये cryptocurrency trading होनी चु कर दिये हैं, उन्होंने जो है, दस blockchain और cryptocurrency companies को operate करने के लिए, जो उनका special economic zone है, उसके अंदर allow किया है, और वो जो है, वहाँ पे mining कर सकते हैं, वहाँ ICO launch कर सकते हैं, वो 10 companies, वो Korean, Malaysian, Hong Kong, Japanese company हैं, और वो वहाँ पे cryptocurrency exchange भी खोल सकते हैं, तो यह भी बड़ी बात है, फाइनली फिलिपिन्स ने भी cryptocurrency को accept करना शुरू कर दिया है, एक तरह से, और दोस्तो आखरी कबर जो निकल के आ रही है, वो जैपे से आ रही है, जैपे ने ओमिस गो यानि कि जो उन्होंने कल एक coin launch किया था, ट्रेडिंग के लिए और चोबिस घंटे के अंदर अंदर उन्होंने ए रही ना कहीं जो अगर वो एड कर रहा है तो कुछ ना कुछ positive इंडियन मार्केट में देख रहा होगा, और हम उमीद करते हैं कि कुछ ना कुछ positive ही निकल के आएगा, I hope दोस्तो आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और जो news update है वो आपके काम की होगी, दोस्तो लेटेस news and update के लिए आप हमारे telegram channel, twitter, facebook को भी follow कर सकते हैं और उसका जो link है वो नीचे description में mention है, दोस्तो अगर आपको ये वीडियो काम की लगी है तो इसको like करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और अगर आप इस channel पर पहली बार आये हैं तो इसको subscribe करना भी मत भूलिएगा, thank you, नमस अशकार धन्यवाद